Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। लेकर आई हूँ बहुत ही useful kitchen tips and hacks, जिसके मदद से आपका घर और किचन के सारी मुश्किल काम हो जाएंगे बहुत ही आसान। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का मेरा पहला टिप्स संतरे को लेकर के, जिसका हर एक पार्ट हम यूज़ में ले सकते हैं, चाहे इसका छिलके हो या इसका पल्प या फिर इसका बीज। हर एक चीज़ को हमें फेंकना नहीं चाहिए। हर एक चीज़ का अलग-अलग यूज़ है जो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। तो आज मैं आपको इसकी छिलके का एक बहुत ही यूज़फुल सा हैक बताऊंगी। सबसे पहले तो हमें इन्हें ना इस तरह से देखिए छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है, ठीक है। चाहे तो आप इसे इस तरह से कैंची की मदद से कट करें या फिर चाकू के मदद से भी कट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर सीधा हमें गैस को ऑन कर लेना है और एक तवा या कोई भी बर्तन आप इसमें चढ़ा लीजिए और फिर उसके बाद छोटे-छोटे टुकड़ों में कटी हुई इन छिलकों को पैन में डाल देंगे। साथ ही में एक कप पानी भी हम डाल करके इसे हम बॉयल होने के लिए रख लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से देखिए ये अच्छे से बॉयल हो चुका है। बॉयल होने पे ही आप देखिएगा इसका बहुत ही प्यारा सा एक ऑरेंज कलर आ जाएगा। साथ ही में बहुत अच्छी सी खुशबू भी आती है। मेरा किचन इस टाइम बहुत अच्छे से महक रहा था। तो यहाँ पर सीधा हमें इस तरह से स्ट्रेन कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद इस खुशबू को और भी अच्छे से एनहांस करने के लिए यहाँ पर हम कोई भी खुशबूदार टेलकम पाउडर का इस्तेमाल कर लेंगे। एक से दो चम्मच के करीबन टेलकम पाउडर को इसके साथ डालने के बाद अच्छे से हमें मिक्स भी करना है ताकि कोई सा भी लम्स वगैरह ना रहे, यानी कि अच्छी तरीके से मिक्स हो जाना चाहिए। अब देखिए इस तरह से बनके तैयार हो जाता है बहुत ही बढ़िया सा खुशबूदार रूम फ्रेशनर। इस तरह से हम फ्री में बना सकते हैं। आप चाहें तो इसे पर्दे में छिड़क दीजिए या घर के सभी कोने में इस तरह से जब आप छिड़कोगे ना तो आपके घर में से, ड्राइंग रूम में से बहुत ही अच्छी सी भीनी भीनी सी खुशबू आती रहेगी। इससे कि आपको अलग सा रूम फ्रेशनर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं होगी। घर में पॉजिटिव एनर्जी क्रिएट होता है। और चाहे तो आप इसे टॉयलेट में भी स्प्रे कर सकते हैं, जिससे कि आप देखिएगा टॉयलेट में जो एक हमेशा बैड स्मेल रहता है ना उसे पूरी तरीके से ख़त्म करके बहुत ही अच्छी सी टॉयलेट में से खुशबू आएगी। तो चलिए अब तक लेते हैं अगला यूज़फुल टिप। जब कभी भी हम mixi jar का यूज़ कुछ इस तरह का चीज़ों को पीसने के लिए लेते हैं, जैसे कि घी बनाते टाइम मक्खन बनाते हैं या फिर उड़द दाल पीसने के लिए, कई बार हम डोसा बैटर भी बनाते हैं इस तरह से mixi jar में, उसके बाद हमारा काम बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि इस तरह का चीज़ों को पीसने के बाद ना जार में कुछ इस तरह से उसका छोटा छोटा सा कर्ड लगा हुआ होता है, या फिर आप देखिएगा जो इसकी ब्लेड है ना इसके अंदर फंसे हुए होते हैं। यहाँ पर जैसे कि मैं अभी घी के लिए मलाई बनाई हूँ, जिस वजह से देखिए कितना ज़्यादा चिकनाई है। इसे साफ़ करने में हमें बहुत ही झंझट और बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, फिर भी हम अच्छे से साफ़ नहीं कर पाएंगे। इसके लिए यहाँ पर आप क्या कीजिए, गुनगुना पानी थोड़ा सा ले लीजिए। यहाँ पर मैं थोड़ा सा डिश जेल डाल दूँगी, चाहे तो आप विम बार को घिस के भी डाल सकते हैं। और फिर उसके बाद मैंने साथ ही में दो छोटे-छोटे टुकड़े नींबू के डाल दिए हैं। नींबू ऑप्शनल है, चाहे तो आप डालें या फिर नहीं भी डाल सकते हैं।
उसके बाद इसे हम कुछ इस तरह से अच्छे से घुमा लेंगे, एक बार ही घुमाना है। फिर आप देखेंगे आपका काम और मेहनत दोनों ही हो जाएगा आधा, क्योंकि इस तरह से मिक्सी जार को इन मिक्सचर के साथ घुमाने से आप देखिएगा इसकी ब्लेड में फंसी हुई जितने भी चिकनाई है जो भी कड़ेगा अच्छे से साफ़ हो जाएगा। मिक्सी जार को साफ़ करने के लिए यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा घिसने की, रगड़ने की ज़रूरत नहीं होगी, आसानी से साफ़ हो जाएगा, है ना कितना कमाल के आइडिया। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। तो सर्दियों में हम सभी लोग गर्म पानी का ही यूज़ लेते हैं, खासतौर में नहाते टाइम तो हम गर्म पानी से ही नहाते हैं और पानी को गर्म करने के लिए हम ज़्यादातर लोग इस तरह का वाटर हीटर रॉड का यूज़ लेते हैं। लेकिन इसे यूज़ करते टाइम हम सभी लोग ये गलतियाँ करते हैं जिस कारण ये रॉड बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है, साथ ही साथ कई बार खतरा भी बना रहता है। तो इसे यूज़ करने का सही तरीका मैं आपको बताऊंगी। तो देखिए इसका यूज़ हम इस तरह से लेते हैं, एक बाल्टी भर के पानी ले लेते हैं और उस पानी में रॉड को हम डुबो देते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, यानी रॉड जो है ना वो पानी के अंदर बिल्कुल डूबना नहीं चाहिए। तो यहाँ पर इसके लिए आप क्या कीजिए, ले लीजिए एक लकड़ी का स्टिक और ये जो रॉड है इसके जो हुक है ना, इस हुक को इस तरह से इस स्टिक में कुछ इस तरह से बीच में फंसा दीजिए, ठीक है। तो कुछ इस तरह बढ़िया तरीके से इकट्ठे आपका बहुत सारा पानी भी गर्म हो जाएगा, रॉड भी ख़राब नहीं होगा, साथ ही साथ कोई खतरा भी नहीं बना रहेगा। तो इस तरह से जब भी आप इस तरह का रॉड का इस्तेमाल लो तो इसी तरह से लो। उम्मीद है ये ट्रिक आपका बहुत ही काम आएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह का जो चिप्स होता है ना, हम सभी को बहुत ही पसंद है। एज ए स्नैक्स हम शाम के टाइम चाय के साथ खाया करते हैं। लेकिन जब हम इसे डिब्बी में भर के रखते हैं तो कई बार ऐसा होता है इसमें नमी आ जाता है। नमी आने के कारण ये क्रिस्पी नहीं बनता है। खासतौर में इस तरह का दिक्कत सर्दियों में और बारिश के दिनों में होता है। तो इस तरह से ये सॉफ्ट होने के बावजूद भी इसे हम फेंकेंगे नहीं। इसके लिए भी मेरे पास एक बहुत ही बढ़िया सा सुपर सा आइडिया है। अगर आपके घर में धूप आता है तो एक आध घंटा इसे आप धूप में रख लीजिए। अगर धूप ना आता हो तब भी मेरे पास आइडिया है, इस तरह का कढ़ाई ले लीजिए और ड्राई फॉर्म में ही इसे इस तरह से आधा मिनट के लिए, ज़्यादा नहीं, आधा मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लीजिए। इससे आप देखिएगा इसमें मौजूद जितने भी नमी है वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा और बहुत ही बढ़िया तरीके से चिप्स पहले जैसे क्रिस्पी हो जाएगा। अगर आपके घर में भी चिप्स में नमी आ चुका है तो इस ट्रिक को आप ज़रूर से फॉलो कीजिए। देखिए कितना बढ़िया सा क्रिस्पी बना है। तो सर्दियों में हम सभी लोग गर्म कपड़े का इस्तेमाल लेते हैं, फिर चाहे वो मोटे-मोटे से जैकेट हो या फिर स्वेटर। लेकिन मुश्किल बहुत ज़्यादा होती है इन कपड़ों को धो करके सुखाने में, क्योंकि सर्दियों में धूप नहीं निकलती है और नॉर्मल कपड़ा तो सूखते ही नहीं है, तो इस तरह का मोटे-मोटे से जैकेट या स्वेटर कहाँ से सूखेंगे।
लेकिन इसे हम डेली वेयर भी करते हैं और ये गंदे भी होते हैं, अजीब सा बैड स्मेल भी इसमें आने लगते हैं। तो चलिए आज मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया सा उपाय बताऊंगी इसे साफ करने का या फिर इसका बैड स्मेल दूर भगाने का। तो इसके लिए यहाँ पर हमें लेना है बेकिंग सोडा। यहाँ पर मैं बहुत ही कम क्वांटिटी में बेकिंग सोडा ली हूँ, यानी कि हाफ चम्मच के करीबन बेकिंग सोडा ली हूँ और हाफ चम्मच के करीबन यहाँ पर हमें टेलकम पाउडर भी ले लेना है। दोनों को ही अच्छे से मिक्स करने के बाद एक छलनी की मदद से कुछ इस तरह से अच्छे से स्प्रिंकल कर देंगे। जैकेट के अंदर बाहर चारों तरफ इसे हमें अच्छी तरीके से स्प्रिंकल कर देना है, ठीक है। और फिर उसके बाद इसे 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तब तक यहाँ पर एक लिक्विड सॉल्यूशन बना करके मैं तैयार कर लूँगी। तो इसके लिए यहाँ पर हमें लेना है एक बाउल में पानी और हाफ ढक्कन के करीबन यहाँ पर मैंने लिक्विड डिटर्जेंट डाला है, आप चाहें तो इजी भी ले सकते हो। उसके बाद हाफ ढक्कन के करीबन यहाँ पर मैंने डेटॉल ऐड किया है, चाहे तो आप लाइजॉल भी ले सकते हो। तो यहाँ पर हमें डेटॉल या फिर डिटर्जेंट लिक्विड जो भी हम डालेंगे उसे हमें बहुत ही कम क्वांटिटी में डालना है, ठीक है। उसके बाद हमें एक पुराना कॉटन के कपड़ा लेना है, इस लिक्विड में अच्छी तरीके से डिप करने के बाद उस कपड़े को अच्छे से निचोड़ लेना है। और फिर उसके बाद हमें लेना है कोई सा भी एक पुराना प्रेशर कुकर का ढक्कन। ढक्कन को कुछ इस तरह से कपड़े से हम बांध देंगे, दो तीन गांठ लगा करके अच्छे से फिक्स कर देंगे कपड़े को। तो बहुत ही बढ़िया सा एक छोटा सा क्लीनिंग टूल बनके तैयार हो चुका है, जिसके मदद से हम क्लीनिंग करेंगे। ले-, लेकिन उससे पहले हमने जो बेकिंग सोडा और टेलकम पाउडर का छिड़काव इस तरह से जैकेट में किए थे ना, उसे हमें झटक लेना है, ठीक है। इस तरह से हम कोई सा भी कपड़े की मदद से इसे साफ कर लेंगे। बेकिंग सोडा बहुत ही बढ़िया सा क्लीनर होता है, जिस कारण जैकेट में जितने भी चिपचिपी गंदगी रहेगा या फिर जो भी बैक्टीरिया रहेगा उसे पूरी तरीके से ख़त्म कर देगा। साथ ही में टेलकम पाउडर जो बैड स्मेल है ना उसे पूरी तरीके से ख़त्म कर देगा और अच्छी सी खुशबू भी आएगा। अब हम इस जैकेट को सॉल्यूशन की मदद से क्लीन करेंगे। तो ये जो प्रेशर कुकर का ढक्कन की मदद से हमने तैयार किए है ना, इसके मदद से देखिए कितना बढ़िया सा पकड़ बन रहा है, साथ ही साथ अच्छी तरीके से क्लीन भी हो रहा है। तो बहुत ही बढ़िया तरीके से इस तरह से हमारे जैकेट या जो भी मोटे-मोटे कपड़े होते हैं ना, अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। लेकिन हाँ, आपका जैकेट या फिर स्वेटर बहुत ज़्यादा गंदा है, इसमें बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी है, तब तो इस तरह से क्लीन नहीं हो पाएगा। हल्की फुल्की सी गंदगी या बैड स्मेल को पूरी तरीके से ख़त्म करने के लिए ये ट्रिक आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। और हाँ, हर बार आपको बेकिंग सोडा या टेलकम पाउडर का यूज़ लेने की ज़रूरत नहीं है, बस आप इस सॉल्यूशन को बना करके यूज़ कर सकते हैं। इसके मदद से भी आप क्लीनिंग कर सकते हो, इससे कि इकट्ठा आप बहुत सारी स्वेटर या जैकेट को क्लीन कर पाओगे। बस ये सॉल्यूशन लेकिन ज़रूरी है, इस सॉल्यूशन के मदद से बहुत ही बढ़िया सा क्लीन हो जाएगा। और इस तरह से ना इसे सुखाने का झंझट भी नहीं रहेगा, पंखे के नीचे रख लीजिए, बढ़िया तरीके से बहुत ही कम टाइम में ये सूख जाएगा, है ना। कितना यूज़फुल सा आइडिया। तो अब मेरा अगला यूज़फुल ट्रिक है मोजा को लेकर के। तो हमारे पास कुछ इस तरह का देखिए पुराना मोजा तो होता ही है, कई बार ऐसा होता है कि मोजा का इलास्टिक ढीला हो चुका है या फिर एक एक करके पैर गुम हो जाता है। ऐसे ही देखिए मेरे पास दो कलर का दो मोजा है, यानी कि इसका पेयर गुम हो चुका है। तो इसी में से दो मोजा इस तरह का ले लीजिए और उसके बाद ना इसे अच्छे से गीला करके अच्छे से निचोड़ के ड्राई कर लीजिए, ठीक है। और फिर उसके बाद यहाँ पर हमें लेना है वाइपर। अब आप सोच रहे होंगे कि वाइपर का क्या काम है, तो चलिए वो भी हम देख लेते हैं। तो इस तरह से एक मोजा लेकर के वाइपर का एक साइड में इस तरह से मोजा को हम अच्छी तरीके से पहना देंगे। जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हो कि एक मोजा से वाइपर का एक साइड बहुत ही बढ़िया तरीके से कवर हो जाता है। सिमिलरली हमें दूसरी मोजा को उठाना है और इस तरह से वाइपर का दूसरे साइड में भी हम मोजा को पहना देंगे, जिस कारण आप देखिएगा दो मोजा की मदद से वाइपर पूरी तरीके से कवर हो जाएगा और इस तरह से एक बहुत ही यूजफुल सा टूल बनके तैयार हो जाता है, जिसका इस्तेमाल हम पोछा लगाते टाइम ले सकते हैं, यानी कि पूरे ही घर का पोछा आप इसके मदद से लगा सकते हैं। अगर आपको सर्दियों के टाइम ठंडी पानी में हाथ लगा करके पोछा लगाने में बहुत दिक्कत होती है या फिर घुटनों में दर्द है, तब भी आप इस तरह से खड़े खड़े पोछा लगा सकते हो, है ना। कितना यूज़फुल सा ट्रिक। और सिर्फ पोछा ही नहीं, वॉल टाइल को भी हम अच्छे से क्लीन कर सकते हैं, क्योंकि उतना ऊंचाई में कई बार हमारे हाथ नहीं पहुंचते हैं, किसी की हेल्प की ज़रूरत होती है। तो इस तरह से आप अकेले ही बहुत ही बढ़िया तरीके से वॉल टाइल को भी इसके मदद से क्लीन कर सकते हो। इस तरह से आप बेड की जो नीचे वाली जगह जो अक्सर गंदे रहते हैं, जिन्हें हम क्लीन नहीं कर पाते हैं, हाथ ही नहीं पहुंचता है, तो उन जगहों को भी आप इस तरह से बहुत ही बढ़िया तरीके से क्लीन कर पाओगे इसके मदद से, है ना। कितना यूज़फुल सा ट्रिक। उम्मीद है ये ट्रिक आपका बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। उम्मीद है आप सभी को आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल लगी है। अगर वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, साथ ही साथ एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends and thanks for watching.